मेरे साथ निरंतर बने रही है क्योंकि मैं आज आपको उस खबर से जोड़ने जा रहा हूं जो उत्तर प्रदेश की सुख्यों में है आज मैं सिख्षकों से आपको जोड़ने जा रहा हूं क्योंकि ओंलाइन अटेंडंस पंशन बहाली कि सारे उनके हैं मेरे साथ अटेवा से मौजूद हैं उमेश अंसारी जिनसे हम पूछंगे कि क्या मुद्धे हैं और क्या जो वह अटेंडंस से उत्तर प्रदेश गुवर् क्या उनकी मांगए हैं ये सारे जानकारियां हम उसब् Stephanie ए प्रदेंडंस नाफने को लेकर क вас 현재 About शंसारी जी है जो कि पासी के एक स्पूल में सिक्षक हैं और अटेवा से मीडिया पिर्भारी भी है तो पहले तो हम अपका चैनल में खायर मगदम और स्वागत करते हैं आपका बहुत श्यूक्र नाजिम भाई कि आपने जो उमारी सिक्षक रही इस अवाज पहुंचनी चाहिए कि आखर यह विरोध हो रहा है अचा उमेज भाई सबसे पहला सवाल हमारा यही है कि सिक्षक जो टीचर्स हैं क्यों विरोध कर रहे हैं आटेंडेंस ओनलाइन अटेंडेंस देगे सर सबसे पहले तो मैं आपको जानकर लिए दूँ कि यह जो विरोध है ऑनलाइन अटेंडेंस का नहीं है पोई भी टीचर बहुत अच्छी चीज़ लाग होनी चाहिए और सबसे पहले महानदेश को महोदे के कारले से लाग होनी चाहिए भी अगर हम किसी को इपर को भी मुद्द तो उसका अन्जान जाने भी ना तो उसका भी तुकत परड़राम सामने होता है अब जैसे आप कह रहे हैं कि इसका गुरुष अटेंदेंस का नहीं है अब उन्होंने टाइम दिया सब को पता है कि आठ बजे पोटल लोग हो जाएगा आठ बे आठ से आठ के बीच में जो भी अध्यापक फस्तित होगा स्कूल के अंदर उसके अटेंदेंस लग जाएगी और उसके लावा लोग हो जाएगा अब माल लीज़ए जो अध्यापक एक मिनट भी लेट हो गया किसी वज़य से अध्यापक सब अपने कारणाय के प्रिटिक तर्मट हैं और समय से पहुँच रहे हैं लेकिन किसी कारणावज रास्ते में बाइक मिलगा गाउं द्यापक पे जाएगा रास्ती भी खराब हैं किसी एक नट डेट हो गया तो पूर दिंग लिए एशंट हो गया किस चीज़ का गुरूद है अटेंड़नांस का गुरूद नहीं है सरकार पहले जमीनी लेविल पर पर परिशानिया जो दिक्कत है उनको दूर करें उसके बाद इसके परकाम कर दो हमसे तयार है आप चाहते हैं कि आप लागू सिख्षा उल्लाइन लागू हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उसमें संसोधार होने चाहिए है ताकि हम लोगों को जो कहा जा रहा है कि आप आठ बजे के बाद आएंगे तो लोग हो जाएगा उसके पाद अटेंडेंस नहीं होगी नहीं जैसे अब यह मसला है आठ बजे अटेंडेंस लोग कर देगा आठ बजकर एक मिनट दो मिनट पर कोई अध्याबाक आया तो उसका आना बेकार को पूर देंगे और इसमें दूसरी अब देगी हम भी इंसान हैं आप भी इंसाने सामजिक प्राड़ी हैं और आप भी परिवार मैं इस्कूल आगया घर से अचानक फोन आया कि बच्चा अचानक तेवे खराव या माली किसी के चोट फैट लग गई तो हम किस से जाएंगे और हम इस निकले हैं इसकूल के लिए इसकूल में हमें हमें इसकूल पहुंचना में एक मिनट पर रुक गया तो लेड हो जाओं अगर मैं उसकी साहत अगर में रुखता हूं तो मेरी अक्षण लगनी है और मैं उसको छोड़ कर जाता हूं तो फिर मैं कैसे अपने आपसे अपने जमीर से नजर में आपा होगा कि आपने पहुत फोड़ कर आगया यह सारी दिक्कते सरकाव को समझने चाहें अध्यापक जो इस देश का भविष्य है अध्यापक को राश्निर्मता का आगया है लेकिन अध्यापक की पीड़ा को समझने को कोई तयार नहीं है अध्यापक की पीड़ा को समझें क्योंकि जो भी परेशानी है वो इस नीती की है ना की अटिंडेंस की है सरकार नीतियों को थो बदल और बताएंगे यह सारा इसकुन में सिकाएंगे लेकिन हम दिमाख में बात चलती रहीत है कि शायद हम एक मिनट नहीं हो जाएक अगर एक मिनिट लेट हो थो हमारा अटेंडंस हमारी है अपसेंट में बदल जाएगी यह कहना हो जिनका यह भी कहना है कि हम से ही कुछ शुरुवात हो रही है? सरकारी फूरी मशेंडी से शुरुवात होनी चाहिए. सभी ओ उफिसों में लागू होना चाहिए. आचा एक और बात मैं देखा हूं कि पैंशन को लेकर भी आप लामबंद हो रहे हैं पैंशन चाहते हैं कि आप पैंशन लागव हो इस बारे में क्या जाना है देगी आपना बहुत अच्छा सवाल किया है क्योंकि मैं अठेवा से जिल्ला मीडिया प्रभारी भी हूं तो अठ कर्मी है तो क्या उसको पैंशन का धिकार नहीं है सब्सक्राइब को यह अपनी काड़ा को डेता है तका उसको पैंशन पाने कादर नहीं है कि वो दूश्ण छाहिए दिए रहेंगे हैं जो लोग लड़ा हो गए आज बिचारे महनों कर participate İş अबेगित कक्रこれi मौन मजदूर करें नहीं सकते लेंगी इसार के हैं कि पेंशन हों अपन अधिकार मांग हining हम अपनर संमन मांग रहें हो जो हमने अपना समय व्यतीत किया था जो हमने उपना आ समयबाटा त्हज़ुरों के साथ सिख्छा दी थी हम चाहएं कि हमें समान मिले जह कि हमारा जो कहता है रिटार्मेट के जो सम्मान होना चाहिए वो हमारा सम्मान मिलती हैं हम तो कैवल एक पेंशन की गुज़ारिश सरकार से कर रहे हैं वहुज अर्धियान नहीं को यह बी कहना है कि यृष्ट की देख नुधारफ न रहा है कि it does की जा रहे कि अधियापक है कि अधियापक है और दो अधियापक है या किसी भी किरम चारी है लोगों का ये भी कहना है कि सख्षक संग शायद आप राजनिती में आ रहे हैं ये राजनिती कर रहे हैं आंदोलन कर रहे हैं ये राजनिती कही कुनों पार्ड भी बना जाओं तो उनका कहना ये सही है देगे नाजीम भाई दरसल को तो लोग लोग कुछ भी कह से हैं लेकिन अगर कोई ये कहे अपने हपी लड़ाई लड़ना गलत है तो हो कहें लेकिन हम ना राजञिती कर रही है ना मारा मत्रब है हम सिर्फ अपने हग के लाई ले लें इसका मैं एक्जामबिल आपको यह दूँगा आपने कभी बैंक की देखा होगा तो बैंक के तर्मचारी किसी वैसे हटाल पर रहे आंदोलन कर रहे या और भी भागों के तो आप बैंक में किसे काम से पता चला अरे बैंक आपने जो भी है जिलादिकारी महोजे के द्वारा मानिय मुख्यमंति जी तक हम बड़ी गरीमा के साथ पहुचाते हैं बच्चों के प्रहे का नुक्सान नहों हमारे जो आए नौनिया हाले उनका नुक्सान नहों उसको देखते हुए हम पहले अध्यापन कारा करते हैं उ लेकिन अब बताईए को या धिकारी स्कूल में आते हैं विजित करने हैं पर्टा फ़ह आपका निलमबिट क्या जाए अगर शोचालले गन्दा है प्रेंसेपल के ऊगए सकूल का सफाय कर्मी होना चाहिए लेकिन सफाय करमी का सब्सके नहीं है सफाय कर्मी अध्यापक है अगुद बिच में अध्यापक कराएगा, इसकूल की मिल अध्यापक बनवाएगा अब बीच में सलेंटा खतम हो गया, मैं सलेंटल लेने स्कूल चला गया एजन्सी पे, बचों को खाना टाइम पर बटनाएं, तो इसलिए हमारा ग्रोफ attendance का नहीं है एक तो यह जाते हैं तो हमें हाफ CL का option मिलना चाहिए और जितने भी सरकारी विभाग हैं सब में 30 EL होती हैं जो कि हम कभी भी ले सकते हैं किसी हमारे अध्यावक बंदू की शादी है वह शादी के लिए चुट्टी एपलाई चाहिए है तो शादी के लिए आद्म को कमझा दो चाहिए और चुट्टी चाहिए और जो पहले विभाग में पराव हमारी जो गरिश्मकालीन अकवार्स होता था वो 40 दिन का होता था और सिर्फ एडिंग के आई को अध्यावकों को पंदे दिन का शीद कालीन अफकाष भी लेकिन यह नहीं बताया कि वह वहां से कार्टी तरह ज़िया गया हम कहते है ना हमें शीद कालीन अफकाष दीजिए ना हमें गरिश्मकालीन अफकाष दीजिए हमें तो आप TSEL आप शीत काली में भीमान पड़ना हम तब देखना सकते हैं हम चुकी तब मिलती हैं नहीं कर सकते हैं तो उसका प्रादान नहीं है इसलिए जरूरत है तो जरूरत सिर्फ इस बदलाव की है जो सिस्टम बना हुआ है जो एसी होलों में बैठकर रहने की बनाई जाती है उन जाल गलना आज तक गलना आधर रकार और बच्चों के आधार बनवाना रंगाई उदाई बिल्डिंग बनवाना पुल योड़ो आज जो हंगोस्तान गर्व से कहता है जो हम पॉल्यो मुक्त हैं मैं पहले साथ साल उनिसेफ में जो पिए एक साल डवलो एच में जो पिए बेस्के उनिसेफ्ट, प्रण्यों को यहां भी मैं रहा हूं तो मैंने खुद देता है कि अध्यापध बंडूओं ने कैसे कांदे दे मिलागा ने से क्वायव मुक्त विल्ड़ाने में बच्छाग विंदा नहीं तो खाली अध्यापध काम प्रान पाहा है अध्यापध को पांचुर का जाता है हम यह सिक्षा कांदॉलом कर रहे हैं और एक और बात सही करिए हमें यह विवयः धी आ हम आठ चाहते हैं सरकार को हमारे चैनल के मात् uncertain जो आपकी आवाज वहां तक पहुचरे देखिए सबसे पहले चीज तो यही है आपके चैनल के मात्धन से या जो भी हमारे पत्कार बंदुवें में सभी से निवदन करूँगा कि जो सच्चा ही है उसको आम जनता तो पोछाएं क्योंकि जनता तो सीदी साधी भोली बाली है जनता को तो जो दिखाई देगा उसी को कहेगी, तो अभी यह समझने की जरूवत है कि विरोध अटेंडेंस का ही नहीं, विरोध नीफी का है, तो इसलिए जितने भी लोग मेरी आवाज सुनने या सरकार तक भी आवाज पहुंच रही है, हम सिर्थ यह कहना चाहते हैं कि हम नाजाइज मांग कुछ नहीं कर रहे हैं, जो जाइज मांग है, सरकार उन पर विचार करें, उन चीजों को लागू करें, उसके बाद आटेंडेंस को लागू करें, और अगर देखिए और रही ओनलाइन सिस्टम की बाद, अभी यह चल रहा है, बच्चों की MDM की उपस्त पर देख रहा हैं, तब प्रदेश में, इस मुद्धे पर सभी शिक्चक एक जुट हैं, और सबका एक उद्दिश है कि ऑनलाइन अटेंडेंस का पाईकार करना है, क्यों कि सभी शिक्चक परिवार है, हमारा समय है परिवार के हिस्से हैं, इसलिए कोई भी शिक्चक हमसें अलग नहीं है, और साइसी चक एक जुट हैं, उन्होंने जो भी रटाजे रण लेती होगी, पहले हम उसमें, जो हमारे मांगे हैं, उनको मानना जाएगा, उसके बाद पर इस पर विचार किया जाएगा, इसे मेरे साथ उमेज जी जो बता रहे थे, मीडियो पिरबारियां बदल जाती है, इस पर भी विचार करना होगा, हम अटेंडेंस का विरोध नहीं कर रहे हम चाहते हैं, हमें वो सम्मार मिले जो हमने कारे किये हैं, देश निर्मार में हम उसके निये भी हमारा सम्मार मिलना चाहिए, यह कहना है, आटेवा के मीडियो पिरबारी उमेश कुम तो चले मेरे साथ कलेकूर सिक्षक साब को मुलाकात करा हुआ, नमस्कार खुदा आफिस